सब्सक्राइब करें कि अपने प्रेप्रपिरिशन को बहतरिंग कर सकते हैं सब्सक्राइब करने के लिए दोस्तों चलते हैं आज के प्रश्णों की तरफ तो फर्स्ट कोश्चन है कि वर्धित हिदय गती और रक्तचाप मांस्पेशियों में तनाओं दात भीचना मिचली दुद्ली नजर ये प्रभाव दवाओं के निम्नलिखित प्रकार में से किसके साथ बहुत दिर्टा से जुड़े हुए हैं किसके साथ जुड़े हुए हैं दोस्तों यम्डी यम्मे आपसन नंबर बी यहां पर करेक्ट होगा यम्डी यम्मे का फुल फॉर्म होता है मेथायल इंडाउकसाइड मेथा एंपेटा माइड यह एक प्रकार की सिंथेटिक औसदी है जो प्राया ब्यक्ति के मनोदसा तथा समवेदना को प्रभावित करता है इसके प्रभाव से सम होता है तो इसमें अककरांत मानोसरी का कौन्षा भाग होता है मस्तिस्क होता है इसके कार k में डियवधान sinelas से मस्टिश्क में ऑउक्सीजन की कमि हो जाती है ठीक है थी कि अप्रूतिय नहीं उपाती है मस्टिश में ऑउक्सीजन की कमि हो जाएझ़ क्योंकि औक गौन रगता है ही करा लो जाने का काम करता है। जो इस ट्रोक के समान अचानक लच्छर पैदा कर सकता है। तक इसका प्रभावब प्राया कुछ मिंटों से कुछ घंटों तक होता है। निश casing कोचन है वह एक स्वस्थ है और खुशहाल जिंदगी चुनने और उसके बारे मैं जागरुग बनने की एक शक्रिय प्रक्रिया है इसके क्या कहा जाता है दोस्तों स्धंदरुस्ति यानि की फीजिकल फिटनेस जिसका फीजिकल फिटनेस अच्छा है वह एक स्वास्त और खुशहाल जिंदगी चुनने और उसके बारे में जागरुग बनने की एक सक्रीय प्रक्रिया है तेके जो हमारा फिजीकल फिट्नेस है तंद्रुस्ती है सफलता और विफलता गति बीधियों को सिखने में किसी सफलता और विफलता सफलता मतलब प्राप्ति विफलता मतलब लालसा ठीक है तो प्राप्ति की लालसा की ताकत ठीक है सफलता और विफलता गति बीधियों को सिखने में किसी समझत है प्राप्ति की लालसा की ताकत आप राज़्तके प्रेखंपी अधर्स इयोँ धर्सन का प्रचार करी। ओल्लम्पीक आधर्स एवं प्रदशन का प्रचार करना राश्टीय मानता प्र्वाप्त खेल संगर्थर का बाधी कारी कर्तबेहें ऐसा नंबर यह होट में पैसे को सब्शक्र्द है उस क्या मुट्र Εह माध्यों में को सब्शक्राइब है क्या नहीं अगलती तक है क्या दोस्तों इस प्रकार ऐसे लिए बहुततु जल् specifications क्योंकि को सटन पढ़ने में अगर नहीं या हा में मिस्टेक हो गया तो एंसर पक्ता है कि यह गलत ही देगं कि नहीं पुछ रहा है कि हां पुछ रहा है इसको आप धियार Cancer कि कंस दरीजेगा कि एक supervisor में गुल नहीं होने चाहिए, यहां पर आप mistake से एंप पढ़ लेंगे कि एक supervisor में गुल होने चाहिए, नहीं पढ़ेंगे ही नहीं, तो उतर क्या देंगे, ठीक है, तो इसको ध्यां में रखेगा जिस questions में नहीं सब्ध का परियोग होगा, क्यों कि दोस्तों यह psychological effect है, इंसान इसको छोड़ देता है तो दोस्तों एक सुपरवाइजर में गुड़ नहीं होने चाहिए क्या गुड़ नहीं होने चाहिए दोस्तों वह स्वार्थी नहीं होना चाहिए स्वार्थी होगा तो कोई भी काम वह अच्छा नहीं करेगा सब की हीत में नहीं करेगा ठीक है पच्छपात करेगा तो यहां आपसा निमबर डी करेक्ट है उसके अलावा गुड क्या होना चाहिए दोस्तों उसमें समारपड का गुड होना चाहिए उद्धे से पूरा करने का जोस होना चाहिए अलसरण ये गता आभी गुड होने चाहिए ठीक है सभी के सार समानुए किताबों को पढ़ रहा है नांकिर से आगुड हो प्रसिछा में निब्गा करती है यहितमे आछी आपके तयारी होगी तो प्रसिछळ कर रहे रहेंगे प्रचीनिक अप्रपृफॉमेंस उतना ही अच्छह करेंगे फिजिकर ले दोस्तों यको अपको exam निकालना ह। थो तो प्रसिचछप के डिश्य आगरए। इस को पढ़र complex rate तो त्वे ही तैयारी आपको दिर्सेंट कितना रहेगा वह स得ा वातर। कितनी थी टिक है ए जनसंख्या और व्याख्या करता है क्या यह क्या है क्या करता है compare क्या है का आपसन नंबर ए यहां पर करेक्ट होगा कि वड़नात्मक अनुसंधान को सर्वे यानि नार्मेटिव सर्वे स्टेटेस आरी नामों से भी जाना जाता है और वड़नात्मक अधियन जैसे कि जनसंख्या सर्वेच वड़न और व्याक्या यह क्या है प्रश्ण के उत समाने छेतर में आता है तो किश्मी आता है नयतिक्ता में आपसन नंबर बी यहां पर करेक्ट होगा यहां स्पोर्स बिवेग से प्रेभित होकर के कारे करता है जबकि ऑप्रसिछित खिलाडी और reuse कारे करता है भारदर के लोड इं टेन्टेंसिटी होगा वा किसी के लोडệu पाती होगा भार घ масс तुकर यानी ड्योट वेल्यूम के जैसे थे दोस्तो इंटेंसिति आंड वेल्यूम यानि तीवरता और जो समय है उसमें विप्रित संबंध होता है अगर कारे क्या समय जितना ज़्यादा होगा इंटेंसिटी यानि तिविता उतना कम होगा ठीक है अब उतनी दिरे-दिरे कारे करेंगे अगर कारे का समय जितना कम होगा, आपकी intensity यानine तिविता उतना ज़ादा होगी, तो इसलिए भार दर यानि लोड intensity जो होती है, वो भार घन्नत यानि लोड volume का बित क्रमा नुपाति होती है, volume का मतलब किकिसी कारे को कितना समय तक किया गया, intensity यानि productivity का मतलब की किखनी spirit में स्थेन से किया गया ठीक है next QUESTION है कि आपको पिल्यान करना है इसमें जैसे कि दोस्तों पहला दिया है भाला यह है भाला, तो भाला थेक का इसमें सही होगा अनुक्रमिक भाग विधी यानि भाला फेक का अनुक्रमिक भाग विधी यानि एका टू हो जाएगा एका टू हो जाएगा ठीक है भी है इन स्टेप किक इन स्टेप किक जो होता है दोस्तों यहाँ पूरी भाग पूरी विधी थीक कि पूरे भाग पूरे विधी यानि whole part whole method विधी में आता है तो यह इन इस्टेट किक का हो जाएगा four ठीक है एन इस्ट है marching तो marching आप किसी marching को प्रदर्शन विधी से ही आप सिखा सकते हैं ठीक है प्रदर्सन करके आप दिखाएंगे उसके अंसार अगला करेगा ठीक है तो मार्चिंग क्या हो जाएगा प्रदर्सन विधिए सी का वन हो जायEगा ठीक है एंड कच्छा सिच्छर जैसे कि दोस्तों आप तो जो पढ़ते हैं उसमें किस विधी से पढ़ते हैं तो यहां पर आसन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा ठीक है नेक्ट कोश्चन है कि जो खाना हम खाते हैं वह किस प्रकार की उर्जा प्रदान करती है तो दोस्तों जो भी हम खाना खाते हैं चाहे वह प्रोटीन हो वर्षा हो वह में किस प्रकार की उर्जा प्रदान करती है वह कैलोरी की रूप में उस्मा इकाई कैलोरी की रूप में हमको उर्जा प्रदान करती है उसको किस चीज़ से मापते हैं हम जो भी खाते हैं उस उर्जा को किस चीज़ में मापते हैं कैलोरी की रूप में हमें परदान करती है जिसके मापन है तो प्राया केलियोरी का ही प्रयोग किया जाता है ठीक है नेक्ट कोस्टन है कि किस जल्धारी इस तर में किसी कुंड में खोदा गया कुआ है तो ओ खोदा गया कुआ जल्धारी इस तर में होता है कच्चा कुआ जैसे कि जो पक्काव कच्चा दो पक्काव के कुए होते हैं दोस्तों तो नेश्ट कोश्चन है कि जब डीजल, कोईला, तेल और लकड़ी जैसे इधनों को जलाए जाता है तो उसे एक घातक रंग हीन गंध हीन गैस पिय्दा होती है आप ऐसे एक घातक रंग हीन घंध हीन गैस पियदा होता है। कारवन मोनो आकसाइड के रासानी सुत्रशी ओ है यह एक रंगिन गंधिन श्वादिन अतिविसेली गैस है जो समानतर डीजल कोईला तेन लखनी जैसे इदनों को जलाने से उत्पन होती है इस गैस की हीमोग्लोबीन के प्रती बंदूता आक्सिजन की तुल्ला में बहूत अ करता है आक्सिजन को मुक्त नहीं करता है जिसे शरी में आक्सिजन का अभाव हो जाता है कार्व मोनो अक्साइड से अधिक जरता कि या इसी ती बने रहने पर ब्रतिकी मृत्यू तक हो जाती है ठीक है लाश कुमारी अमरित कोवर कोचिंग योजना कहां आरम हुई थी तो नेश्टी अनुसाशन योजना कप आरम हुई यानि कि नेशनल डिसिप्लिन इस्कीम तो राश्टी अनुसाशन योजना का आरम 1954 में हुई और किसके द्वारा हुई जनरल भोसले द्वारा और उस समय केंद्र में पुनरवास उपमंत्री थे जनरल भोसले इन्हें है कि क्या था यानि युनान में मुख्य उद्वारा था जैसे कि यूनानी खेल प्रे थे लिए उन्हें तंद्रुस्ती की बहुत ज़ुरत थी और इसके साथी खेल उनके जीवन का महत्वश्चा बन गया था दूर राजे एसन्टेंज का नाम खेलों से जुड़ा हुआ ऐसे ताकत वर इंसान पैदा बनाना था जो देश की रच्छा कर सके और 6 साल होने पर बच्चों को कड़ा सारी पर सिच्छर दिया जाता था ठीक है एंड जो नेक्ट कोच्छन है कि प्राचीन ग्रीश में अपोलो था अपोलो यानि सुरी देता को वहां पर अपोलो कहा जाता था ग्रीश में तो वहां कैसा था किस प्रकार के देता मानते थे लोग वहां के घाव भरने वाला देता घाव भरने का देता ठीक है आफसर निंबर बी यहां पर करेक्ट होगा थीक है खेल की यहां परिваसा किसी ने दी है कि खेल एक श्व地方 के द्वारा की जाने वाली गतिविधी है तो इस परिभासा को को दिया है इस तर्न झय जा result मंने मेक्डावलड कैंसर फ्राडियोन के संरच्षण ब्रिधी यां विकास के लिए खेल खेलकुत कहते हैं खेल करिया सिस्क्तिज को अव्यत्युति का पूर्ण ऐस प्युद्ध हूं स्कफ़ore कि खेल को माना जाता है उस देख से रहित कीरिया माना जाता है कि गौन सा कारत्ätों सारी श्वासता पर प्रबहाव नहीं डालता है गЙ नींत कई ग्र 2-0 २ Ltd यह बिलकुल डालता है प्रतिदीन ब्यायाम ये भी डालता है, संतुरत भूजन ये भी डालता है, लिखाई और पढ़ाई ये आपका नहीं डालता है, ठीक है? तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही, I hope कि सभी questions आपको समझ में आये होंगे, सभी questions very important है आपके लिए, दोस्तो बने रहे हैं, मेरे चैनल पर सभी topic के विधिवत, syllabus के according तयारी करने के लिए, एंड दोस्तो ये विडियो आपका कैसा लगा मुझे comment में ज़रूर बताईए, फ